Hi students, good afternoon. Welcomes you on my official YouTube channel Let's Learn Commerce. Hope you all healthy with your family and this pandemic COVID-19. स्वागत है आप सबों का हमारे official YouTube channel Let's Learn Commerce पे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही आप बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो के अपडेट्स आपको मिल सकें और आप किसी भी वीडियो क्लास को मिस ना करें। आप अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के बीच इस link को शेयर कर दें ताकि वो भी इस लॉकडाउन में अपनी पढ़ाई को जारी रख सके। साथ ही आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे। वहाँ आपको टाइप करना है Ravi Roshan K R six three eight eight. तो ये दो प्लेटफॉर्म होंगे, सॉरी ये दो प्लेटफॉर्म होंगे अनअकैडमी और यूट्यूब, जहाँ आपको वीडियो क्लासेस अवेलेबल होंगी। उसके अलावे आपको पीडीएफ में सारे क्वेश्चंस और जो आपके प्रॉब्लम होंगे उनके सॉल्यूशंस मैं प्रोवाइड करवाऊंगा जल्द ही टेलीग्राम के हमारे चैनल पे। आप लोगों का रिस्पांस अच्छा आएगा तो जल्द ही टेलीग्राम पे हमारा एक चैनल बनेगा और वहाँ आपको सारी चीज़ें अवेलेबल करवा दी जाएंगी। आइए गाइज हम बात करें कि इस सेशन में हम लोग क्या-क्या जानेंगे। तो इस सेशन में सबसे पहले हम बात करेंगे Commerce स्ट्रीम की, उसके फीचर्स की, इसके अलावे उसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है, उसके अलावे फिर स्कोप कहाँ-कहाँ है आपके और कौन-कौन से फॉर्म को आप नहीं फिल कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि आपकी स्ट्रेटेजी क्या होगी, आपको कैसे पढ़ाई करनी है, और फिर हम लोग बात करेंगे कि हमें कौन-कौन से बुक्स पढ़ने हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट स्टडी करने हैं, और then we finally talk about the detailed syllabus of accounting. Okay guys, तो आइए सबसे पहले हम बात कर लें हमारे Commerce स्ट्रीम की। सबसे पहले आप सबों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट विशेस कि आपने बोर्ड की परीक्षा अच्छे नंबरों से पास की। जिन विद्यार्थियों का नंबर अच्छा नहीं आया उन्हें भी परेशान नहीं होना है, उन्हें अपने आप को प्रूव करना है आने वाले अपकमिंग एग्जाम में, मीन्स ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में। ओके, तो आ, सबसे पहली बात कि आपने Commerce स्ट्रीम चुना है तो आपके किस किस फील्ड में आपके स्कोप हैं, कहाँ कहाँ आप जा सकते हैं। गाइज सिंपल सी बात है कि Commerce कहाँ नहीं है। आप मोटे तौर पे देखें, घर में अगर हम कोई सामान खरीदते हैं तो वहाँ भी हमें हिसाब किताब रखने की ज़रूरत होती है। हमने अगर कोई छोटी सी ऑफिस खोल रखी है तो वहाँ भी हमें हिसाब किताब की ज़रूरत होती है। बात करें हम कंपनीज़ की, पार्टनरशिप फर्म की, किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की, किसी बिजनेस एंटिटी की, या कोई भी किसी भी तरह के फैक्ट्रीज़ की, हर जगह अकाउंटेंसी है, हर जगह अकाउंट्स है। तो जहाँ अकाउंट्स है वहाँ आपका फ्यूचर है, वहाँ अकाउंटेंट है। ठीक है, आपका एज अकाउंटेंट काम करना है, एज एन अकाउंटेंट। तो ये सारे फील्ड्स हैं जहां आप काम कर सकते हैं एज एन अकाउंटेंट। इसके अलावा Commerce पढ़ने वाले हर स्टूडेंट्स का सपना होता है सी एस, सी ए और सी डब्ल्यू ए क्रैक करना। तो ज़ाहिर सी बात है कि आपके दिल में भी एक रुझान होगा उस पद के प्रति, तो आपको अपने सपने को पूरा करने के लिए बस जी जान से लग जाना अपनी पढ़ाई में। अपने पढ़ाई को मन से करोगे। मुश्किल है, परीक्षा टफ ज़रूर है, मैं मानता हूँ इस बात को, लेकिन नामुमकिन नहीं है। हर साल दो, दो बार परीक्षाएँ आयोजित की जाती हैं, मई में और दिसंबर में। बच्चे पास करते हैं, ऐसा नहीं कि रिज़ल्ट बिल्कुल नहीं आता, जो पढ़ते हैं उनका रिज़ल्ट आता है। तो आपको अपने फुल्ली डेडिकेशन से सब्जेक्ट को पढ़ना है, जो मैं बताऊंगा उसे आपको नोट डाउन करना है, नोट्स बनाना है, चीज़ों को रिवीजन करते रहना है, फिर आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी और आप अपने एम को, आप अपने ड्रीम को आसानी से पूरा कर पाएंगे। अब बात कर लें हम तो C S, C W S और सी एस के अलावे आप जा सकते हैं, कुछ बच्चे एम बी ए करके अपना फ्यूचर सिक्योर करते हैं, कुछ बच्चे बैंकिंग के सेक्टर में जाते हैं, कुछ इंश्योरेंस सेक्टर में जाते हैं, कुछ गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की तैयारी करती हैं, जनरल कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी करते हैं, कुछ लेक्चररशिप में जाते हैं। तो सबके अपने अपने एम होते हैं, सबको अपने नीड के अकॉर्डिंग सब लोग अपनी तैयारियां करते हैं और फिर जहां जिनको सेटल होना होता है वो हो जाते हैं। गाइस, एक बात मैं अफर्म कर दूं कि it is only a stream जिसमें कहीं से बेरोज़गारी की कहीं कोई बात नहीं है। अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन भी कर लिया ना, सिंपल ग्रेजुएशन भी कर लिया तो आप बेरोज़गार नहीं रहोगे, ठीक है। तो आपको अपने आसपास निगेटिव लोगों से, जो निगेटिव बातें करते हैं, जिन्हें कुछ नहीं पता, बिना मतलब की बातें करते हैं, उनसे दूर रहना है। अपने मन में भी किसी तरह की निगेटिविटी नहीं आने देनी है। इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप अच्छे से तैयारी करें। स्ट्रेटेजी की अगर हम बात करें तो मैंने पहले भी बताया कि आपको जो भी चीज़ें समझाई जाएंगी, आप बार-बार, अगर एक बार में समझ में नहीं आता, वीडियो को रिवाइंड करें, बार-बार उसे प्ले करके देखें, नोट करें चीज़ों को, उसके रिवीजन करें, जो होमवर्क मिलता है उसे होमवर्क को पूरा करें, और फिर जो प्रॉब्लम होता है आप कमेंट सेक्शन में या फिर एक दिन मैं रखूँगा जिस दिन, अ, हम लोग प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे, तो उस दिन आप अपने प्रॉब्लम को अराइज कर सकते हैं, वहाँ आपको अपना सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो ऐसी स्ट्रेटेजी अगर हमारी पढ़ाई की होगी तो फिर हम अपने ड्रीम को ईजिली पा सकते हैं, ठीक है। गाइज, आइए अब हम अपने अगले पड़ाव की ओर चलते हैं और हम बात कर लेते हैं कि हमें कौन-कौन से बुक्स पढ़ने हैं या हमारा सिलेबस क्या होगा, सब्जेक्ट्स क्या होंगे हमारे। तो गाइज़, बात करें हम सबसे पहले B S E B board की, बिहार बोर्ड वाले बच्चों की। और एक बात और, सॉरी, एक बात और मैं बता दूं आप सबों को कि, अ, हमारा जो ये वीडियो होगा let's learn Commerce में, वो बाइलिंगुअल होगा। It is available on YouTube in Hindi और इंग्लिश अल्सो। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल होंगे। और साथ ही मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको पूरा पूरा मटेरियल प्रोवाइड करवाता रहूँ, तो परेशान नहीं होना है। और ये सी बी एस ई और बी एस ई बी दोनों स्टूडेंट्स के लिए उतना ही बेनिफिशियल है, आपको ईमानदारी से पढ़ना है, ठीक है। और इसकी बात अगर हम बात करें कि मटेरियल, तो मटेरियल जो होगा गाइज वो होगा हमारा इंग्लिश मीडियम में ही, आपको वो इंग्लिश में ही पढ़ना है, हिंदी में काफ़ी टफ हो जाता है। तो बिहार बोर्ड वाले बच्चे घबराएंगे नहीं, आपको आराम से पढ़ते जाना है, परेशान नहीं होना है, घबराइएगा मत, मैं पूरी मदद करूँगा आपकी, बस आपको अपना डेडिकेशन देना होगा। और एक बात और मैं क्लियर कर दूं पहले ही, ज़रूरी नहीं कि आप मुझसे ही पढ़ें, मुझसे ही सीखें, आपको जहां अच्छा लगता है आप पढ़ सकते हैं, आप आज़ाद हैं, लेकिन इधर उधर और इधर उधर इधर में मत रहें। ऐसे में आपका समय भी बर्बाद होता है और आप कुछ समझ भी नहीं पाते हो। तो किसी भी एक क्लास को रेगुलरली फॉलो करो जहां आपको समझ में आता है, चीज़ों को समझो, प्रॉब्लम्स अराइज करो, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढो, आपस में जो ग्रुप बना है उसमें डिस्कस करो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं, ठीक है। चलिए हम बात कर लें बिहार बोर्ड के बच्चों की। तो बिहार बोर्ड के बच्चों को फाइनेंशियल अकाउंटेंसी पढ़ना है। इसके लिए मैं आपको एक बुक रिकमेंड कर देता हूँ, एस के सिंह का बुक आता है, वो बुक आपको ले लेना है फाइनेंशियल अकाउंटेंसी के लिए। और हम बारी बारी से इसमें सारे चैप्टर्स को करेंगे, क्लास की शेड्यूल मैं आप लोगों को जल्द ही बता दूंगा। उसके बाद बिजनेस स्टडीज़ की बात अगर हम करें तो ये हमारा दूसरा सब्जेक्ट है, ये भी हंड्रेड मार्क्स का होता है। तीसरा सब्जेक्ट हमारा जो है उसमें बिहार बोर्ड के बच्चों को प्रेफर करना होता है कि आप इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे या ईपीएस पढ़ेंगे। ईपीएस का फुल फॉर्म एंटरप्रेन्योरशिप होता है, तो आप इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे या ईपीएस पढ़ेंगे आपको प्रेफर करना होता है। ईपीएस बच्चे इसलिए ज़्यादा चूज़ करते हैं क्योंकि इसमें तीस नंबर का इंटरनल एग्जाम होता है आपका कॉलेज में और वहाँ आपको मार्क्स अच्छे मिल जाते हैं। तो बच्चों को नंबर अच्छे चाहिए होते हैं, इसीलिए उन्होंने इसको चुन लिया। लेकिन आपको ये नहीं करना है, I strongly recommend you to choose economics. आपको इकोनॉमिक्स चुनना है, ऐसा इसलिए क्योंकि आगे जब आप अपना कैरियर बिल्ड करेंगे, चाहे वो लेक्चरशिप के फील्ड में हो, चाहे एमबीए के फील्ड में हो, किसी भी फील्ड में आप जाएं तो आपको वहाँ इकोनॉमिक्स पढ़ना ही है। और आप पढ़े रहेंगे शुरू से तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन अगर आप ईपीएस पढ़ के जाओगे तो फिर इकोनॉमिक्स में आपको दिक्कत आने वाली है। क्लासेस की अगर मैं बात करूँ तो ईपीएस का क्लास आप लोगों का नहीं लगेगा। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि ईपीएस जो है अकाउंटेंसी और बीएसटी का मिक्सचर है, इससे आप अगर पढ़ लेते हैं तो फिर ईपीएस में पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। इन दोनों के थ्योरी को अगर आप कवर कर लें तो फिर ईपीएस में आपको और कुछ नहीं पढ़ना है। उसके बाद हम बिहार बोर्ड की बात करें तो ज़्यादातर बच्चों को डेढ़ सौ की इंग्लिश और पचास की हिंदी पढ़नी होती है। तो इस तरह से आपके पूरे होते हैं पाँच सौ मार्क्स। और छठा आपका एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है जो आप पे डिपेंड करता है, आप लेते हैं या नहीं लेते हैं, और अगर लेते हैं तो आप कौन से सब्जेक्ट को अपने एक्स्ट्रा सब्जेक्ट के रूप में रखते हैं। ये बस मार्कशीट पे आपका डिस्प्ले होगा, बट इसका मार्क्स जोड़ता नहीं है आपके टोटल मार्क्स में। ओके, तो आइए गाइज अब हम बात कर लेते हैं कि हमें फाइनेंशियल अकाउंटेंसी में क्या-क्या पढ़ने हैं। ठीक है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में हमें क्या-क्या पढ़ना है। तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग का जो हमारा सिलेबस है वो एनसीईआरटी के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग मैंने रखा है। तो इसमें पहला चैप्टर है हमारा AccountinganIntroduction, इसमें कंप्लीट इंट्रोडक्शन आपको अकाउंट से करवाया जाएगा। उसके बाद है बेसिक अकाउंटिंग टर्म, ये भी थियरी चैप्टर ही हैं, ये सारे थियरी चैप्टर हैं। शुरू के जो भी चैप्टर्स हैं चैप्टर सिक्स तक मोटे तौर पे, ये सब थियरी चैप्टर हैं। आपको बोर नहीं होना है, मैं इसको इंटरेस्टिंग बनाने की पूरी कोशिश करूंगा एग्जाम्पल के माध्यम से, क्विज़ के माध्यम से। आपको बस क्लास को रेगुलरली अटेंड करना है, फॉलो करते रहना है चीज़ों को, जो मैं बताऊँ उसे करते रहना है। ओके, तीसरा चैप्टर हमारा theory base of accounting, accounting principles की बात इसमें की जा रही है। तो तीसरे चैप्टर में भी आपका अकाउंटिंग प्रिंसिपल होगा। चौथे चैप्टर में कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और I F R, I F R S की बात की जाएगी। पांचवा चैप्टर जो है हमारा वो है process and base of accountancy, accountancy के कुछ बेसिस इसमें बताए जाएंगे। छठा चैप्टर हमारा होगा सोर्स, डॉक्यूमेंट एंड वाउचर्स। सातवां चैप्टर होगा अकाउंटिंग इक्वेशन का, अकाउंटिंग इक्वेशन कुछ लर्न करने पड़ेंगे, वो मैं समझा दूंगा, आसानी से लर्न हो जाएगा। एट्थ चैप्टर है हमारा डबल एंट्री सिस्टम। अब यहाँ से आपका शुरू हो गया, सेवन्थ चैप्टर से ही मोटे तौर पे आपका शुरू हो गया प्रैक्टिकल चीज़ों को पढ़ना। तो सेवन्थ चैप्टर अकाउंटिंग इक्वेशन है, eighth chapter double entry system और नाइन्थ चैप्टर से हमें फिर डबल एंट्री सिस्टम को एग्जीक्यूट करना है। मीन्स कि आपको अब जो बिजनेस ट्रांजेक्शन है उन्हें रिकॉर्ड करना सीखना पड़ेगा नाइन्थ चैप्टर से। जर्नल एंट्री इसको हम बोलते हैं, तो नाइन्थ चैप्टर आपका जर्नल एंट्री होगा। टेंथ चैप्टर आपका होगा लेज़र का, ठीक है। चलिए गाइज आगे हम बढ़ते हैं और बात कर लें हम अपने ग्यारहवें चैप्टर की। तो ग्यारहवां चैप्टर हमारा जो होगा वो होगा स्पेशल पर्पस बुक, जिसमें कैश बुक आएगा और इसी में कुछ और बुक्स हैं, तो इसको दो पार्ट में बांटा गया है, इलेवन और twelve chapter. Special purpose book इसमें भी है। थर्टीन्थ चैप्टर में बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट हम लोग पढ़ेंगे, जहां पासबुक और चेकबुक इन दोनों का बैलेंस क्यों मैच नहीं करता है, दोनों में वेरिएशन क्यों आते हैं और उसको हम लोग ठीक करेंगे, ये पढ़ना है थर्टीन्थ चैप्टर में। फोर्टीन्थ चैप्टर हमारा ट्रायल बैलेंस है, लेजर के बाद हम लोग इस चैप्टर को करेंगे। Thirteenth chapter sorry fourteenth chapter जो है ट्रायल बैलेंस वो लेजर से बनता है, तो लेजर के बाद हम लोग इस चैप्टर को करेंगे। फिफ्टींथ चैप्टर है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स, मतलब जो गलतियां हो जाती हैं अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स करते समय, जो गलतियां होती हैं अकाउंटेंट से, उसको क्यों होती हैं, उनके कारणों को ढूंढना और फिर उसे कैसे सुधारा जाए, इसको हम लोग ठीक करेंगे। फिर डिप्रिसिएशन की बात करें हम लोग, तो डिप्रिसिएशन जो भी फिक्स एसेट्स हैं, मशीनरी है, प्लांट्स है, बिल्डिंग्स हैं, इन सब पे डिप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है। तो डिप्रिसिएशन चार्ज करने के मेथड्स के बारे में, उसके क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है उसके बारे में, ये सब हम पढ़ेंगे सिक्सटीन्थ चैप्टर में। सेवनटीन्थ चैप्टर हमारा होगा प्रोविजन और रिजर्व के बारे में। अठारहवां चैप्टर हमारा होगा accounting for bills of exchange के बारे में। यहाँ आपको बिल के बारे में पढ़ना है, बिल्स पेएबल क्या होता है, बिल्स रिसीवेबल क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। नाइनटीन्थ चैप्टर में आपका कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और receipt, capital expenditure, capital receipts, revenue expenditure, revenue receipts, इन चारों के बारे में कंप्लीट थियरी कि किस किस ट्रांजेक्ट सॉरी कौन से कौन से टर्म को, कौन से कौन से आइटम्स को हम कैपिटल एक्सपेंडिचर में रखेंगे, कैपिटल इनकम में रखेंगे या फिर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू इनकम में रखेंगे। तो इनको डिफ्रेंशिएट करना जो है वो है हमको पढ़ना नाइनटीन्थ चैप्टर में। फाइनल अकाउंट को भी गाइस दो भागों में बांटा गया है। पहला होगा हमारा ट्वेंटी चैप्टर फाइनल अकाउंट वन और दूसरा होगा स्टूडेंट्स हमारा Twenty one chapter final account two, दो भागों में इसे भी बांटा गया है। उसके बाद बाईसवां चैप्टर है हमारा अकाउंटिंग फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स और single entry system. Single entry system जो पहले अपनाई जाती थी उससे हम नए रिकॉर्ड्स कैसे बनाएं, नए अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे करें। और फिर हम बात करें अगर आ, अपने अगले चैप्टर की तो वो है हमारा accounting for non trading organisation NTO. NTO के अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स कैसे रखे जाते हैं। एनटीओ में आते हैं कॉलेजेज, उसके बाद आपको पार्क, आ, कुछ और चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं वो सब आते हैं, तो उनके अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे होते हैं, कैसे वो अपलो, अपना वो लोग रखते हैं अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स, वो हम लोगों को पढ़ना है। अब चूँकि मॉडर्न जो हमारा अकाउंटिंग सिस्टम है, पहले क्या था कि पहले हम लोग रजिस्टर पे चीज़ों को करते थे, तो अब जो है ऐसा कुछ नहीं है। अब तो हम लोग कंप्यूटर पे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करते हैं, तो अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने के लिए कंप्यूटर का यूज जो करेंगे, तो जब तक हम इसके बारे में जानेंगे नहीं तो करेंगे कैसे। तो इससे रिलेटेड भी तीन चैप्टर आपको पढ़ने हैं अलेवेंथ में। पहला है introduction to computer and accounting information, दूसरा है application of computer in accountancy, और तीसरा है हमारा अकाउंटिंग एंड डेटाबेस सिस्टम। तो गाइज होप कि आप सबों को सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई हो। आप सिलेबस को या तो लिख लेंगे, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लेंगे। आ, मैं रिकमेंड करूंगा कि लिख लेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। और फिर आ, आपको जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया, नोट्स वगैरह बनाते रहना है, ठीक है। और फिर चीज़ों को समझते रहना है। कहीं कोई दिक्कत होगी आप कमेंट बॉक्स में अपने सवाल डाल सकते हैं कि आपको किस तरह की परेशानी है, आ, जैसे कि मैंने जो सिलेबस बताया उसमें कुछ पूछना हो या किसी तरह की कोई और क्वेश्चंस हो तो वो आप उसे कमेंट में डाल सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को। जल्द ही हम अपने अगले वीडियो के साथ आएंगे। होप कि कल ही या फिर आज ही हम अपने अगले वीडियो को शेयर करेंगे, जहां हम अपना पहला चैप्टर शुरू करेंगे अकाउंटिंग का। और जल्द ही फिर आपको मैं शेड्यूल भी दे दूंगा कि आपके जो तीन सब्जेक्ट हैं, अकाउंटेंसी, बीएसटी और इकोनॉमिक्स, इन तीनों की शेड्यूल क्या होगी, कब कब कौन कौन सी आपकी क्लास लगेगी। बस आपको अच्छे से पढ़ना है, जम के मेहनत करना है। Good luck to all of you. Thank you.